हाँ तो नमस्कार दोस्तों, आपका पुनः मेरे YouTube channel study with Sunil Kumar पर आपका स्वागत है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि दरोगा अभ्यर्थियों पर लाठी चार्ज की गई। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही। जैसा कि आप जानते हैं कि 4 फरवरी को बिहार दरोगा परीक्षार्थियों जो ने था बिहार बंद का आह्वान किया था और उसी के मद्देनज़र जो था सभी परीक्षार्थियों ने जो था दरोगा बहाली की रिजल्ट की सीबीआई जाँच और परीक्षा रद्द करने की मांग करते हुए अभ्यर्थी जो थे मंगलवार को सड़क पर उतर आए और पटना में जो है साइंस कॉलेज पर जुलूस निकला, कोचिंग सभी कोचिंग को बंद कराया गया और गांधी मैदान जेपी गोलंबर के समीप उन लोगों का जोरदार प्रदर्शन हुआ। इस दौरान काफ़ी बवाल हुआ, पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया। देर शाम तक पुलिस ने छह नामजद और दो सौ अज्ञात के खिलाफ गांधी मैदान में एफआईआर दर्ज भी कराई और काफ़ी बड़े जोरदार ढंग से इन लोगों ने प्रदर्शन किया। काफ़ी परीक्षार्थियों की जो था पुलिस के द्वारा पिटाई भी की गई और यहाँ तक कि इसके बाद आयोग आयोग के जो ओएसडी है अशोक प्रसाद ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि परीक्षा में कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। उनका कहना है कि परीक्षा में कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। दरोगा बहाली परीक्षा में गड़बड़ी के आरोपों को बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने एक बार फिर सिरे से खारिज किया है। आयोग के विशेष कार्य पदाधिकारी जो ओएसडी है अशोक कुमार प्रसाद ने कहा है कि कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं और न तो प्रश्न पत्र लीक हुआ है और न ही परीक्षा परिणाम में कोई गड़बड़ी हुआ है। ये कहना है परीक्षा के जो आयोग के ओएसडी हैं अशोक कुमार अशोक प्रसाद जी का। इससे पहले भी जैसा कि आप जानते हैं कि 2014 में जो बिहार एसएससी कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षा हुई थी, उसमें भी प्रश्न पत्र लीक हुआ था और उसमें भी काफ़ी जोरदार ढंग से प्रदर्शन किया गया। उसके बावजूद भी उसके जो अध्यक्ष और सचिव थे वे लोग भी कह रहे थे कि नहीं कोई गड़बड़ी नहीं हुआ है, जबकि काफ़ी बड़े पैमाने पर प्रश्न पत्र जो था बिहार एसएससी का लीक हुआ था। उसके बावजूद सरकार ने संज्ञान में लेते हुए परीक्षा को जो था कैंसिल कराया था। और इस बार भी लग रहा है कि दरोगा अभ्यर्थियों का जो प्रदर्शन जोरदार ढंग से हो रहा है, इसके सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आयोग जो है मान नहीं रहा है और काफ़ी बड़े पैमाने पर आप देख सकते हैं किस तरह से परीक्षार्थियों की पिटाई भी की गई, पानियों की बौछार किए गए, आँसू गैस के गोले दागे गए और लाठी चार्ज भी किया गया, अभ्यर्थियों को खदेड़ा भी गया। इस दौरान प्रदर्शनकारी में शामिल असामाजिक तत्व ने राहगीर द्वारा शीशे तोड़ डाले गए। आधे घंटे बाद हालत जो है समान हुए और पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच जो है झड़प में आधा दर्जन से अधिक जवान भी हालाँकि घायल हुए हैं। परीक्षार्थी जो घायल हुए हुए हैं और उसके साथ साथ बिहार पुलिस के जवान भी घायल हुए हैं और यहाँ तक कि महिलाएँ परीक्षार्थी भी जो थी इस प्रदर्शन में शामिल थी। उन लोगों का मांग था कि जो महिलाओं की हाइट है 155 कर दी गई है, लेकिन ये जो वर्तमान दरोगा परीक्षा चल रहा है इसमें शायद नहीं किया गया, इसलिए वे लोग भी मांग कर रहे थे कि इसी परीक्षा से उन लोग को भी 155 की जो हाइट है वो कर दिया जाए, ताकि वे लोग पीटी परीक्षा के बाद जो है मापदंड के अनुसार जो है हाइट को लेकर परीक्षा से और रिजल्ट से वंचित नहीं हो। तो काफ़ी जोरदार ढंग से जो है प्रदर्शन किया गया है और दुर्गा अभ्यर्थी पर लाठी चार्ज भी किया गया। हालाँकि ये लोग का कहना है कि हम शांति रूप से जो थे शांतिपूर्वक अपना प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन जेपी गोलंबर के पास कुछ असामाजिक तत्वों ने जो है पथराव कर दिया। इसके बावजूद पुलिस ने जो है छात्रों को खदेड़ दिया और यहाँ तक कि कुछ छात्रों को जो है थाने में भी ले गई जाई गई और उसके बाद जो है एफआईआर दर्ज कर दी गई। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।